ओके गाइस, तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Samsung Galaxy A04s के न्यू Software Update के बारे में। कुछ यूज़र्स के मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि यार हमारे A04s smartphone के अंदर न्यू Software Update जो है वो कब तक मिलेगी। उसके साथ साथ मैं यहाँ पे OneUI 6.1 update के बारे में भी बात करने वाला हूँ। तो काफ़ी सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। बाकी वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सैमसंग ने रिसेंट में ही A04s smartphone के लिए न्यू Software Update जो है वो रिलीज कर दिया है, जिसकी अपडेट फाइल हमें 177.01 MB की मिल जाती है, जिसमें गाइस 1 मार्च 2024 का सिक्योरिटी पैच जो है वो इंक्लूड किया गया है। बट दोस्तों ये अपडेट अभी ग्लोबल साइड में यानी कि कुछ ही सेलेक्टेड कंट्रीज में रिलीज किया गया, बट इंडिया के अंदर आप लोगों को वन वीक के अंदर अंदर तक फाइनली ये अपडेट जो है वो मिल जाएगी। बाकी अगर हम बात करें इस अपडेट के चेंजेस एंड इंप्रूवमेंट्स के बारे में, तो डिवाइस के स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया गया, डिवाइस के परफॉर्मेंस को इंप्रूव किया गया, Bug's Fix किए गए और नए पुराने फीचर्स को यहाँ पे इन्हेंस करने की कोशिश की गई है। बाकी देखते हैं जब इंडिया में अपडेट आती है तो क्या कुछ चेंज लॉग के साथ अपडेट जो है वो रिलीज़ की जाती है। अगर हम बात करें OneUI 6.1 update के बारे में, A04s smartphone के अंदर OneUI 6.1 की अपडेट मिलेगी, तो गाइस यहाँ पे आपके स्मार्टफोन के अंदर अपडेट न मिलने के जो चांसेस हैं वो 5% है। मैं परसेंटेज वाइज में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि सैमसंग ने अभी तक कोई भी कंफर्म नहीं किया कि A04s smartphone के अंदर अपडेट मिलेगी या फिर से नहीं मिलेगी, इसलिए 5% चांसेस है कि आपके स्मार्टफोन के अंदर अपडेट जो है वो नहीं मिलेगी। बाकी यहाँ पे 90 से लेकर 95% चांसेस है कि आपके स्मार्टफोन के अंदर अपडेट जो है वो मिल सकती है, क्योंकि दोस्तों ये एक ए सीरीज़ का फ़ोन है, लेटेस्ट स्मार्टफोन है। उसके साथ साथ हमारा स्मार्टफोन जो करेंटली सॉफ्टवेयर पे रन कर रहा है वो OneUI 6.0 पे रन कर रहा है, जो कि एक लेटेस्ट Software Update वर्जन है। और हमें क्या चाहिए तो OneUI 6.1 चाहिए। तो OneUI 6.1 क्या है, तो OneUI 6.0 का अपग्रेड वर्जन है, ठीक है। और हमारे स्मार्टफोन के अंदर OneUI 6.0 रन भी कर रही है, तो आपके स्मार्टफोन के अंदर अपडेट मिलने के चांसेस जो है वो हैं। अब देखते हैं यहाँ पे सैमसंग वाले क्या करते हैं, फ्यूचर में कुछ भी इंफॉर्मेशन आती है अपडेट से रिलेटेड तो ऑफकोर्स मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। उसके लिए आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस करके जरूर रख लीजिएगा। तो आज के इस नई वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।